Everyone welcome back to my channel. तो आज की रेसिपी होने वाली है fruit cake की रेसिपी। तो यहाँ पे देखिए एक जार लेंगे, उसमें लेंगे रिफाइन ऑयल एक कप से थोड़ा कम लेंगे। आप यहाँ पे बटर भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे लेंगे चीनी चीनी इस कप से लेंगे। यहाँ कम से कम एक सौ अस्सी तो एक सौ सत्तर ग्राम के करीब चीनी लेंगे, उसको पीस लेंगे। और उसके बाद अब इसमें हम लोग इसको चला लेंगे अच्छे से एक साथ। यहाँ पे देखिए, फिर उसके बाद इसमें अंडा डालेंगे। यहाँ पे एक एक करके अंडा डालना है और 10 से 15 सेकंड के लिए चलाना है बीच में। देखिए यहाँ पे एक अंडा डालें, अब दूसरा अंडा डालेंगे, फिर से 10 से 15 सेकंड के लिए इसको चला लेंगे। यहाँ पे देखिए, फिर यहाँ पे तीसरा अंडा डालेंगे। इसी तरह इसको अभी कम से कम चला लेंगे सेकंड 10 से 15 सेकंड के लिए। और उसके बाद अब लास्ट में इसको कम से कम पाँच मिनट के लिए अच्छा से चला लेंगे, फेंट लेंगे। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से फेंट आ गया है इसमें अच्छे से बैटर, इसको अलग निकाल लेंगे। अब यहाँ पे एक अलग बाउल में क्या करेंगे, इस बैटर को निकाल लेना है अलग। ये देखिए इस तरह से सारा बैटर अच्छे से मिक्स हो चुका है। यहाँ पे इसको निकाल लेंगे और साइड में रख लेंगे। अब यहाँ पे मैदा लेंगे, ये 200 ग्राम मैदा है, इसको अच्छे से छान लेना है मैदा को। उसके बाद इसमें बेकिंग पाउडर डालना है एक छोटी चम्मच और बेकिंग सोडा डालना है एक चुटकी भर, ज़्यादा नहीं, आप देखिए उतना ही डालेंगे, उससे ज़्यादा नहीं। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, ये जो बैटर बनाया है उसमें हम लोग एक एक चम्मच करके इसको मिक्स करते जाएंगे। एक बार में नहीं डालना है पूरा, नहीं तो लम्स बन जाएगा। तो यहाँ पे एक एक करके चम्मच डालेंगे, एक दो चम्मच, फिर इसको मिक्स करेंगे इस तरह से धीरे अच्छे से एक साइड से मिक्स करते चले जाएंगे। यहाँ पे इस तरह से लम्स नहीं बनना चाहिए। यहाँ पे देखिए इस तरह से यहाँ पे एक एक चम्मच करके डालेंगे और सारा बैटर तैयार कर लेंगे केक का। तो यहाँ पे देखिए सारा बनकर तैयार हो चुका है बैटर। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एसेंस डालेंगे, वेनिला एसेंस। यहाँ पे वेनिला केक बना रहे हैं तो यहाँ पे वेनिला एसेंस डालेंगे। यहाँ पे इससे एक चम्मच डालेंगे भरकर वेनिला एसेंस डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए वेनिला एसेंस डाल देंगे इसमें। तो यहाँ पे देखिए एक चम्मच वेनिला एसेंस डाल देंगे। अब इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। डालकर अच्छे से सब एसेंस को बैटर में मिक्स कर देंगे एक तरफ से। यहाँ देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। और अब यहाँ पे हम लेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है उसमें ड्राई फ्रूट्स लीजिए, कट कर लीजिए। यहाँ पे चेरी ले लेंगे और उसके बाद इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब मैदा, जिससे कि क्या होता है ना कि बैटर में ना मैदा, ये फ्रूट्स जो होते हैं ना वो नीचे नहीं बैठता है। नहीं तो अगर आप ऐसे ही डाल दीजिएगा तो सारा जो ड्राई फ्रूट्स होता है, चेरी जितना भी, वो सब केक के नीचे जाके बैठ जाता है। तो इस तरह से इसमें हम लोग मैदा लगा के डालेंगे, जिससे कि ये अंदर नहीं बैठेगा, नीचे जा कर के ये फ्लोट होते रहेगा।
तो देखिए यहाँ पे अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे ड्राई फ्रूट्स डाल करके। यहाँ इस तरह से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद अब हम लोग एक बर्तन लेंगे, यहाँ पे लेंगे सिलिकॉन का केक का बर्तन लेंगे, इसमें हल्का सा तेल लगा देंगे चारों तरफ से। यह है कि ब्रेड का शेप का बनेगा केक। यहाँ पे अच्छे से इसमें लगा देना है तेल और इसके बाद अब इसमें हम लोग बैटर को डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से सारा बैटर इसमें इसमें डाल देना है। सारा बैटर इसमें डालकर यहाँ देखिए इस तरह से सारा बैटर डाल दिए हैं। अब इसके बाद इसको हम लोग साइड में रख देते हैं और इसके बाद इसको थोड़ा सा टैप टैप करना है, जिससे अंदर में जो गैप रहता है वो नहीं रहेगा। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, ऊपर से कुछ चेरी और डाल देंगे जिससे देखने में भी अच्छा लगेगा। यहाँ पे चेरीज़ डालेंगे यहाँ पे कुछ, और उसके बाद इसमें हम लोग कुछ काजू जो है वो हम लोग इसमें डाल देंगे, इस तरह से सजा देंगे। काजू को दो टुकड़ा में काट के कर लेंगे, उसके बाद इस तरह से लगा देंगे, यहाँ पे लगा देंगे। और अब केक को हम लोग 180 डिग्री पे बनाएंगे 30 से 40 मिनट के लिए। तो यहाँ पे देखिए बनकर तैयार हो चुका है केक। देखिए कितने मज़े का बना है, एकदम फूल गया है अच्छे से चारों तरफ से। ये देखिए इस तरह से बनकर तैयार हो चुका है। अब हम लोग इसको डीमोल्ड कर देते हैं, निकाल देते हैं इसको केक को बाहर। यहाँ पे देखिए इस तरह से निकालेंगे हम लोग सब तरफ से, पहले साइड से ठीक कर लेंगे, उसके बाद एक प्लेट लेंगे, उसके बाद इसमें हम लोग टर्न कर देंगे यहाँ पे। ये देखिए इस तरह से, और उसके बाद इसको हम लोग निकाल लेंगे। ये देखिए यहाँ पे निकल गया है ये केक इस तरह से। देखिए कितना अच्छा बना है, कलर कितना अच्छा आया है। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से बनकर तैयार हो चुका है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इसको, बहुत ही मज़े का बनता है ड्राई फ्रूट्स केक। ये देखिए इस तरह से सॉफ्ट हो गया। इसको हम लोग कट कर लेते हैं, कट करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम लोग कट कर लेते हैं केक को। ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कट गया है केक। देखिए कितना प्यारा कलर भी आया है, अंदर से एकदम सॉफ्ट बना है, बहुत अच्छा बना है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए कितना मज़े का बना है, इतना सॉफ्ट बना है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।